नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। आपकी बुद्धि काम नहीं कर रही है, हम कुछ ना सोच पा रहे अच्छा, न कुछ कर पा रहे हैं। बहुत ही नेगेटिव वाइब्रेशन दिमाग से आ रही है। हर एक चीज़ जो सोच रहे हैं वो नेगेटिव और नेगेटिव ही सोच पा रहे हैं। आखिरकार ऐसा क्यों हमारे साथ हो रहा है? क्या किसी ने हमारी बुद्धि बांध दी है? घर में परेशानियां ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही है। जितनी सारी चीज़ें हैं वो बहुत ख़राब हो रही है। हम सोचते हैं कि ठीक हो जाए, लेकिन फिर भी ठीक नहीं हो पा रही है। तो आज बहुत ही आसानी से, बहुत ही सरल तरीके से, अगर आपकी किसी ने बुद्धि बांध दी, अगर आपकी किसी ने घर बांध दिया, तो उसके क्या चीज़ें हैं संकेतित, उसके क्या परिणाम है, उसके क्या प्रयोग हैं और कैसे हम इस हालात से बाहर आएँ कि हमारी दिमाग, हमारी बुद्धि, हमारा विवेक काम करे और सोचे। सिर्फ आपको करना यह है कि इस वीडियो को पूरा देखकर समझ लें और इन हालातों से आप बहुत आसानी से बाहर निकल जाइएगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के बाद अगर अच्छा लगे तभी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, तभी वीडियो को लाइक भी करिएगा। और लेकिन एक निवेदन है कि आप कमेंट्स बॉक्स में भोलेनाथ का कोई एक नाम ज़रूर लिखें, हर हर महादेव जय शिव शंभो ज़रूर लिखें। दोस्तों, अगर कोई प्रश्न आपके भविष्य को लेकर या आपके वर्तमान को लेकर आप चिंतित हैं कि कुछ चीज़ें समझ नहीं आ रही, तो आप हमसे ज्योतिष परामर्श भी प्राप्त कर सकते हैं। स्क्रीन पर हमारे नंबर चल रहे हैं, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। दोस्तों, अब जब बुद्धि बांधने की बात आती है कि किसी ने हमारी बुद्धि बांध दी या किसी ने हमारा घर बांध दिया या हमारे घर पर कोई काला जादू या इस तरह की चीज़ें कर दी या हमारे ऊपर कर दी है, सबसे पहली चीज़ ये होती है आपका आत्मविश्वास अगर कमज़ोर होगा तो आपके साथ ये परेशानी हमेशा होगी। तो आप अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को एक बार चेक करें, क्या आपको खुद पर यकीन है? ये खुद से प्रश्न पूछिए। क्या आपको अपने इष्ट पर यकीन है? ये भी आप खुद से प्रश्न पूछिए। अगर आपको अपने इष्ट पर यकीन है तो आप खुद पर यकीन होगा, और खुद पर यकीन होगा तो जितनी नकारात्मकता है इससे आप बाहर आएंगे। हाँ, आप कर सकते हैं, आप में योग्यता है। बेशक हालात जो हमारे पक्ष में नहीं है ये अलग बात है, लेकिन हमारे साथ इष्ट है और ये चीज़ें अच्छे के लिए हुए। जब ये चीज़ें आपके मन में होगी तो बहुत सी चीज़ें सही हो जाएगी। दूसरी बात, कोई भी व्यक्ति किसी की बुद्धि को नहीं बांध सकता है, क्योंकि इंसान तभी है जब उसके पास बुद्धि और विवेक है। बस सिर्फ और सिर्फ वो बहुत नेगेटिव लोगों के बीच घिरा होता है, लोगों की सोच को लेकर उसके दिल पर लग जाती है, उस बातों को लेकर वो बहुत ओवर थिंक करता है। ये करना बंद कर दे। और ये नहीं भी आप सब कुछ कर पाए तो सिर्फ एक ही काम करें जो मैं आपको बता रहा हूँ, ओम नमः शिवाय का जप करें। पूरी ईमानदारी के साथ ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय का जप करें।